शामली शहीद परिजनों से घर राहुल गांधी प्रियंका गांधी जोतिरा दित्यन सिंधिया और राज बबबर श्रधान जली देने के लिए पहुंचे जहां सभी राजनेताव ने शहीद के परिजनों को सानत्वना दी और शहीद की प्रतीमा पर पुषपर पित कर शृधान जली अर पित की वही राहुल गांधी ने शहीद प्रदीपुव शहीद अमित के परिवार से भी बात चीत की जहां राहुल गांधी ने अपने पिता की हुई हत्य का जिक्र करते हुए कहा कि उन्हें शहीद के परेजनों का दुख मालूम है क्योंकि उन्हों ने भी वह दुख देखा है और वह शहीद के दुख के साथ पूरी तरह खड़े हैं वही राहुल गांधी ने शहीद प्रदीप के बेटे सिध्धार्थ से उनके कैरियर को लेकर चर्चा की जिसमें राहुल गांधी ने सिध्धार्थ से उसकी पढ़ाई को लेकर वहागे क्या करना चाहता है इसको लेकर बातचीत की यही नहीं राहुल गांधी ने शहीद प्रदीप के बेटे सिध्धार्थ को अपना मोबाइल नंबर देते हुए खहा की कभी भी उन्हें किसी भी तरह की आवशक्ता हूं तो वहुंसे संपर्क चरूर करे करीब 30 मिनट तक श्खीद प्रदीप वश्खीद अमित के परिवार से मिले जिसके बाद सभी राजनेता दिल्ली के लिए रवाना हो गए संपर्क चरूर करे कि अने वाले टाइम में हुंने जाने जाया की जब भी जिए राउल गांधी की दवारा हूं को यास वासन को दिया गया आपको उनुने मुझे नमबर तिया है अपने सेक्रेट्री का कि जब भी मुझे ज़रूरी पड़े तो मैं उस पे बॉल कर दें, कुछ भी हो, कोई चोटी से चोटी बात भी हो,। तब भी मैं अगर बात करना चाहूं, तो वा बात करें. परिवार के और लोगों से भी उन्होंने बात की है, तृइंका गांधी भी थी, वो क्या कहा है? उन्होंने बस यह समझा है कि अगर तुम यह पूछा कि तुम क्या बनना चाहते हो मैंने तहां कि मुझे इस ली यह बनना है तो उन्होंने पूछा कि तुम आज स्कूल में क्लास में कैसा परफॉम करते हो तो उन्होंने कहा कि अगर तुम यह हो तो तुम वही बना जो तुम्हारे पापा चाहते है